देखो यहाँ पे अपने पास क्वेश्चन में इंटीग्रेशन गिवन है I is equal to integration of x minus one upon x minus three into x minus two का whole square into d x तो इस तरह के इंटीग्रेशन करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो इंटीग्रेशन में x minus one upon x minus three into x minus two का होल स्क्वायर है, इसको हम किस फॉर्म में लिखेंगे? A upon x minus three plus b upon x minus two plus c upon x minus two का होल स्क्वायर ठीक है? तो a और b तो हम इजीली निकाल सकते हैं यहाँ से। कैसे? देखो, x इज इक्वल यहाँ से इसको ज़ीरो करोगे तो x is equal to three आएगा और x is equal to three इसको छोड़ के हम इसमें रख देंगे x minus one upon x minus two का होल स्क्वायर तो a is equal to तो क्या जाएगा? X is equal to three हम इसमें और इसमें पुट करेंगे, इसमें नहीं करना बस, ठीक है? तो इसमें करेंगे तो ये वन बाई ज़ीरो हो जाएगा तो इसमें थ्री पुट करेंगे, थ्री माइनस वन टू और three minus one, three minus two, one का स्क्वायर वन तो थ्री माइनस वन आ गया two, a is equal to two आ गया। B is equal to इसी तरह यहाँ पे इसको ज़ीरो करेंगे तो x माइनस टू तो x is equal to zero हो जाएगा, sorry x is equal to two तो x is equal to two इसको हम इसको छोड़ के इन दोनों में पुट कर देंगे। तो x टू पुट करेंगे टू माइनस वन वन और two minus three minus one तो one upon minus one minus one आ गया। अब c निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे हम करते हैं, सबसे पहले हम इधर एलसीएम लेंगे x minus three into x minus two and x minus sorry x minus two का होल स्क्वायर ठीक है। तो यहाँ पे क्या जाएगा, a into x minus two का whole square plus b into यहाँ पे आ जाएगा x minus three into x minus two, ठीक है, प्लस सी में क्या आ जाएगा x माइनस थ्री। अब इधर भी मेरे पास क्या है, x minus one upon x minus three into x minus two का होल स्क्वायर, तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम कंपेयर कर लेते हैं, क्योंकि ए और बी तो है, तो हम क्या करते हैं इसमें कांस्टेंट कंपेयर कर लेते हैं। तो देखो इसका होल स्क्वायर करोगे तो a square minus four x plus four आएगा और वो ए से मल्टीप्लाई होगा तो कांस्टेंट इधर तो क्या आ जाएगा फोर ए। यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस सिक्स है constant, sorry minus three into minus two plus six, तो सिक्स इंटू बी, ठीक है। और यहाँ पे माइनस थ्री सी, और इस तरह हमारे पास कांस्टेंट क्या है माइनस वन है, तो यहाँ से ए और बी की हम वैल्यू हमें पता है, तो यह आ जाएगा eight minus six and c की वैल्यू हमें चाहिए तो ये माइनस वन, तो यहाँ से हम क्या आ जाएगा ये माइनस थ्री, तो सी की वैल्यू यहाँ से वन आ जाएगी, और ये सी की वैल्यू हम ए बी और सी की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, और फिर इंटीग्रेशन में डायरेक्ट हम यहाँ पे लिख देते हैं इंटीग्रेशन ऑफ, देखो a upon सॉरी ए की वैल्यू तो है हमारे पास तो a upon x minus three तो ए क्या है? टू तो two upon x minus three plus b b हमारे पास क्या minus one b upon x minus two तो माइनस वन तो minus one upon x minus two plus c c क्या one upon x minus two का होल स्क्वायर ठीक है इंटू डी एक्स अब देखो, अब इसका इंटीग्रेशन तो हम इजीली कर सकते हैं। I is equal to two constant है और one upon x plus three का क्या हो जाएगा? Log of x minus three फिर इसका क्या हो जाएगा? Log of x minus two और इसका हमारे पास आ जाएगा one upon x x square type है तो इसका हो जाएगा minus one upon x minus two ठीक है प्लस इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी ये हमारे पास इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा। ठीक है तो हमें बेसिकली इसको इस फॉर्म में बदलना है और फिर हम इसकी इंटीग्रेशन इजीली कर सकते हैं। ओके इजी है।